केंद्रिय मंत्री और रिपब्लिकन पार्टी ओफ इंडिया के अध्यक्ष रामदास आठवले कोरोना वाइरस से संक्रमित हो गए हैं मंगलवार को रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद आठवले को इलाज के लिए बॉम्बै होस्पिटल में भरती कराये गया है केंद्रिय मंत्री के दफ्तर से यह जानकारी मिली है आठवले ने गो कोरोना गो का नारा दिया था जो सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हुआ था जिसके लिए उनका खुब मजाक भी बनाया गया था आठवले के संक्रमित पाय जाने के बाद एक्ट्रिस पायल घोष सहित कई अन्य लोगों को कोविड नाइंटीन जाच करानी होगी यहां आपको बता दें कि सोमवार को ही रामदास आठवले ने पायल घोष को पार्टी की सदस्तिता दिलाई है इस मौके पर कई लोग समारों में मौझूद थे इन सभी को फिलहाल आइसोलेट होने और टेस्ट कराने को कहा गया है आठवले से पहले महराश्ट्र के डिप्टी सीएम अजित पवार और पूर्व सीएम देवेंद्र फडणवीस कोविड संक्रमित हो चुके हैं फडणवीस ने ट्वीट करते हुए कहा था कि लोकडाउन के दोरान उन्होंने हर दिन काम किया लेकिन अब भगवान चाहते हैं कि कुछ दिनों का ब्रेक लूँ मैं कोविड नाइटिन पॉजिटिव पाया गया हूँ और आईसोलेशन में हूँ डॉक्टरों के निर्देश पर मैं सभी दवाएं और इलाज ले रहा हूँ बता दे कि महराश्टर में पिछले 24 घंटे में रिकॉर्ड मरीजों की संख्या में गिरावट देखी गई जैरो लुक्तर चर्णे पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइट शेर अंड सब्स्क्राइब करें घंडेवाद झाल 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 झाल